नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? गौतम की यूट्यूब चैनल पे आपके सबको स्वागतम। तो चलिए आज बनाते हैं Vegetable Stew. देख लेते क्या चाहिए। यहाँ पे हमने लिया गाजर, बीन्स, potato, हरा मटर, थोड़ा फूलगोभी, Sprig onion, थोड़ा सा अदरक, एक हरा मिर्ची, और ये जो है ये प्याज है, सफ़ेद दिख रहा है, लहसुन नहीं है। Sprig onion का ही प्याज काट के डाल दिया और एक पीस हरा मिर्ची, बस इतना ही चाहिए। पैन रखिए, तेल डालिए, इसमें हमने Olive oil डाला, आप रिफाइंड ऑयल डालिए, अगर केरला स्टाइल में खाना है तो ज़रूर कोकोनट ऑयल डालिए। तो इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा लौंग, एक टुकड़ा Dalchini और डाल देंगे दो पीस छोटे elaichi. इसमें हम ऐड कर देंगे हमारा काटा हुआ सामान सब रेडी है। तो इसमें हम डाल देंगे अभी प्याज को और आलू। प्याज को बहुत ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं, जस्ट सौटे करना है। तो आलू भी डाल दिया इसमें हमने और डालेंगे ये हमारा काटा हुआ, बताइए, Beens डाल देंगे। डाल दिया गाजर, इसको हल्का हल्का हिलाते रहना है और डाल देंगे फूल गोभी। बहुत तेज़ आंच में इसको पकाना नहीं है क्योंकि ये जल जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा, ये सफ़ेद होता ही है। इसमें हम डाल दिया हरा मटर, हमने फ्रोज़न वाला डाला हो, फ्रेश है तो आप डालिए। तो इसको भी मिला लेंगे। डाल देंगे हरा मिर्ची, कटा हुआ हमारा अदरक, Ginger को भी हम डाल दिया इसमें। तो इसको अच्छे से मिलाना है। यहाँ पे हमने थोड़ा कड़ी पत्ता भी डाल देंगे, फ्रेश कड़ी पत्ता। इसका जो फ्लेवर आता है वाकई कमाल का है। तो कड़ी पत्ता है तो ज़रूर डालिए इसमें, बहुत अच्छा होता है स्माइल। इसमें डाल देंगे हमारा ये नमक, एक चम्मच डाल दिया हूँ, आप अपना स्वाद अनुसार डालिए। इसमें थोड़ा सा अच्छे से इसको मिलाइए और डाल देंगे थोड़ा सा पानी, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का सा, हल्का पानी डाल के इसको आधा पकाएंगे, हम पूरा इसको नहीं पकाएंगे।
तो दोस्तों ये बहुत ही हेल्दी खाना है, इसको खाने में कोई बुराई नहीं है, बहुत vegetable है, सब कुछ है। तो हमने पानी इसमें थोड़ा सा ऐड कर दिया हो, तो इसको अच्छे से थोड़ा सा पानी सबको लगा के बस ढक्कन लगाइए और पाँच मिनट के लिए इसको रख दीजिए। ये कवर करके पाँच मिनट के लिए इसको छोड़ दीजिए, तो बहुत अच्छा से आधा पक जाएगा, पूरा पकाने की ज़रूरत नहीं है। तो आधा पक चुका है सब्जी हमारा। इसमें हम ऐड कर देंगे जो नारियल हमने मिल्क बना के रखा था, नारियल मिल्क, Coconut Milk. तो Coconut Milk आधा डाल दिया, आधा से ज़्यादा, और थोड़ा सा रख दिया, क्योंकि पूरा डालेंगे तो इसका कलर थोड़ा चेंज हो जाता है। तो लास्ट में हम बचा के जो रखा उसको डालूँगा। और इसमें हम डाल दिया Sprig onion, ये ऑप्शनल है, आपके पास आए तो डालिए, नहीं तो मत डालिए, कोई बात नहीं है। तो इसको और थोड़ा सा हम ढक के पका देंगे। तो दोस्तों ये नारियल का दूध भी बहुत आदमी को पता नहीं होगा कि नारियल का दूध कैसे बनाता है। कुछ नहीं है दोस्तों, नारियल से नारियल वाला निकालिए नारियल, उसको पतला काटिए, मिक्सी में डालिए, थोड़ा पानी डाल के अच्छा से पीस लीजिए उसको, और फिर अच्छा से छाननी लगा के निचोड़ के उसका दूध निकाल लीजिए। फिर थोड़ा सा पानी डाल के फिर मिक्सी में एक बार करके और एक बार निकाल लीजिए, तो बहुत अच्छा से दूध निकल जाता है, बहुत सारे निकलेगा। बस निकलना बहुत ही आसान है। नारियल का दूध जो बोलते हैं Coconut Milk, बहुत अच्छा से निकल जाता है। तो देखिए लगभग पक चुका है हमारा, और एक बार ढक्कन लगा के दो मिनट रख देंगे। ये बहुत बढ़िया से हो गया देखिए। और बाकी बचा हम जो Coconut Milk है उसको भी हम इसमें ऐड कर दिया और इसको कर देंगे अभी बंद, क्योंकि ये बन के हो गया रेडी। केरला स्टाइल में खाना है तो लास्ट में भी एक चम्मच आप नारियल तेल जो है वो डाल दीजिए, कोकोनट ऑयल एक चम्मच डाल के बंद कर दीजिए और इसको सर्विस बॉल में, सर्विंग बॉल में जो है निकाल लीजिए। ये देखिए क्या मस्त आया है। तो बहुत ही अच्छा है दोस्तों खाने में, बहुत ही लाजवाब है। इसके साथ खाते हैं वेजिटेरियन वाले क्या खाते हैं, लच्छा पराठा के, पराठा के साथ आप इसको, ये है कि नहीं दोस्तों, बहुत अच्छा है, ज़रूर बना के खाइए, मस्त है। Thank you for watching.